Fiscal year 2022 top 10 best selling cars कौन सी रही, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। और इन 12 महीनों में Tata Nexon number 1 best selling SUV बन गई है। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को OkCar247 YouTube channel पर टेंथ पोजीशन पर आने वाली मारुति सुजुकी ईको के साथ। इन 12 महीनों में इसकी एक लाख आठ हजार तीन सौ पैंतालीस यूनिट बिकी हैं। लास्ट फिजिकल ईयर 2021 से कंपेयर करें तो एक लाख पाँच हजार इक्यासी यूनिट ही बिक पाई थी, यानी कि तीन हजार दो सौ चौंसठ यूनिट का डिफरेंस है यहाँ पर, और ये टेंथ पोजीशन पर है। इसके बाद नाइन्थ पर है Brezza. Maruti Suzuki Vitara Brezza की एक लाख तेरह हजार सात सौ ग्यारह यूनिट्स बिकी हैं। 2021 फिजिकल ईयर से कंपेयर करें तो चौरानवे हजार छह सौ पैंतीस ही बिकी थी, यानी कि उन्नीस हजार छिहत्तर यूनिट ज्यादा बिकी हैं इस फिजिकल ईयर 2022 में। मारुति विटारा Brezza की एक्स शोरूम प्राइस सात लाख अड़सठ हजार रुपए से शुरू होकर के ग्यारह लाख तैंतीस हजार रुपए तक जाती है। एट पोजीशन पर है मारुति सुजुकी अर्टिगा, जिसकी एक लाख सत्रह हजार एक सौ पचास यूनिट बिकी है 2022 में। वहीं 2021 में बात करें तो अठासी हजार पाँच सौ इकहत्तर ही बिकी थी, अट्ठाईस हजार पाँच सौ उनासी यूनिट ज्यादा बिकी हैं। तो यहाँ पर भी काफी तगड़ा डिफरेंस आ गया है सेल्स में। और अर्टिगा और एक्सएल सिक्स का अपडेटेड वर्जन भी इसी महीने यानी अप्रैल में लॉन्च कर दिया जाएगा। अर्टिगा की एक्स शोरूम प्राइस आठ लाख ग्यारह हजार रुपए से शुरू होकर के दस लाख चौरासी हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद है सेवन पोजीशन पर Hyundai की Creta. Mid size SUV segment में आने वाली गाड़ी है। जब से लॉन्च किया गया है तब से लेकर के एक साल तक तो लगातार ये नंबर वन सेलिंग एसयूवी बनी रही, लेकिन अब ये सेकंड पोजीशन पर है। इसके एक लाख अट्ठारह हजार बानवे यूनिट्स बिके हैं फिजिकल ईयर 2022 में। वहीं 2021 में एक लाख बीस हजार पैंतीस यूनिट बिके थे, यानी कि लास्ट ईयर से इस ईयर उन्नीस सौ तैंतालीस यूनिट कम बिके हैं। क्रेटा की एक्स शोरूम प्राइस दस लाख बाईस हजार रुपए से शुरू होकर के सत्रह लाख तिरानवे हजार रुपए तक जाती है। और सभी गाड़ियों की अप्रैल 2022 की लेटेस्ट अपडेटेड एक्स शोरूम प्राइस ही हम आपको यहां पर बताने जा रहे हैं। इसके बाद है सिक्स पोजीशन पर टाटा की नेक्सॉन, जिसके एक लाख चौबीस हजार एक सौ तीस यूनिट्स बिके हैं। वहीं फिस्कल ईयर 2021 में केवल तिरसठ हजार सात सौ सत्तावन यूनिट्स ही बिके थे, यानी कि लास्ट ईयर से इस ईयर साठ हजार तीन सौ तिहत्तर यूनिट ज्यादा बिके हैं। तो यहाँ पर ये सिक्स पोजीशन पर है, लेकिन एसयूवीज की बात करें तो नंबर वन एसयूवी है। टाटा नेक्सॉन में 70 प्लस वेरिएंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं, पेट्रोल, डीजल, ऑटोमेटिक और मैनुअल सब मिला करके। बात करें एक्स शोरूम प्राइस की तो सात लाख बयालीस हजार रुपए से शुरू होकर के तेरह लाख चौहत्तर हजार रुपए तक जाती है। फिफ्थ पोजीशन पर मारुति सुजुकी डिजायर, जिसके एक लाख छब्बीस हजार सात सौ नब्बे यूनिट्स बिके हैं। वहीं फिजिकल ईयर 2021 एक लाख अट्ठाईस हजार दो सौ इक्यावन यूनिट्स बिके थे, चौदह सौ इकसठ यूनिट कम बिके हैं इस साल।
डिजायर की एक्स शोरूम प्राइस छह लाख नौ हजार रुपए से शुरू होकर के नौ लाख तेरह हजार रुपए तक जाती है। फोर्थ पोजीशन पर है मारुति सुजुकी ऑल्टो। 2022 में इसके एक लाख पैंतालीस हजार एक सौ सड़सठ यूनिट बिके और 2021 में एक लाख अट्ठावन हजार नौ सौ बानवे यूनिट, तेरह हजार आठ सौ पच्चीस यूनिट इस फिस्कल ईयर में कम बिके हैं लास्ट के मुकाबले। एक्स शोरूम प्राइस तीन लाख पच्चीस हजार रुपए से शुरू होकर के चार लाख चौरानवे हजार रुपए तक जाती है। इसके बाद है Maruti Suzuki Baleno. Fiscal year 2022 में एक लाख छियालीस हजार एक सौ तिरासी यूनिट्स बिके हैं। वहीं 2021 की बात करें तो एक लाख तिरसठ हजार चार सौ पैंतालीस यूनिट बिके थे, सत्रह हजार दो सौ बासठ यूनिट कम बिके हैं। और इस बीच में अनाउंसमेंट कर दी गई थी कि इसका फेसलिफ्ट वर्जन भी लॉन्च कर दिया जाएगा, तो हो सकता है कि इस वजह से भी सेल्स थोड़ी कम रही हो, लेकिन फिर भी ये थर्ड सबसे ज्यादा बिकने वाली गाड़ी बनी हुई है। इसकी एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो छह लाख पैंतीस हजार रुपए से शुरू होकर के नौ लाख उनचास हजार रुपए तक जाती है। दूसरी पोजीशन पर है मारुति सुजुकी स्विफ्ट, जिसके एक लाख सड़सठ हजार आठ सौ सत्ताईस यूनिट बिके हैं। वहीं फिस्कल ईयर 2021 में एक लाख बहत्तर हजार छह सौ इकहत्तर यूनिट्स बिके थे, चार हजार आठ सौ चवालीस यूनिट कम बिके हैं इस साल में। स्विफ्ट का मार्केट लगातार बना हुआ है, top ten best selling car में भी हमेशा आ जाती है। लेकिन मार्च के महीने में आपने देखा कि स्विफ्ट की सेल्स काफी कम हुई है और लास्ट मंथ भी ऐसा ही था। अगर आपने top 25 best selling car कौन सी रही मार्च 2022 की, तो उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां जाकर के आप लेटेस्ट कार और उनके प्राइसेस भी देख पाएंगे। स्विफ्ट की एक्स शोरूम प्राइस पांच लाख नब्बे हजार रुपए से शुरू होकर के आठ लाख छिहत्तर हजार रुपए तक जाती है। और नंबर वन पोजीशन पर मारुति सुजुकी वैगनार एक लाख अठासी हजार आठ सौ अड़तीस यूनिट फिस्कल ईयर 2022 में बिके और फिस्कल ईयर 2021 में एक लाख साठ हजार तीन सौ तीस यूनिट बिके, अट्ठाईस हजार पांच सौ आठ यूनिट ज्यादा बिके हैं इस साल में। और इसके अलावा भी इसको अपडेट करके भी लॉन्च किया गया है, यानी कि अगर आठ लाख रुपए तक का बजट भी है आपका तो भी आप इसका टॉप वेरिएंट ले जाओगे। टॉप वेरिएंट में कई सारे बड़े अपडेट्स किए गए हैं। अब इस गाड़ी को थोड़ा सा बेसिक से हटा करके प्रीमियम की तरफ को बढ़ाया गया है, क्योंकि ये टॉप सेलर है मारुति की तरफ से, जिसकी रोड प्रेजेंस भी काफी बेहतर है, इसमें काफी स्पेस मिल जाता है। डेडिकेटेड वीडियो भी हमने आपके लिए इसका बना दिया है, नहीं देखा है तो वो आपको car 24/7 YouTube channel पर ही मिल जाएगा। Thank you for watching.